महर्शी दयानंद सरस्वती विश्विध्याले के नईनेयुक्त कुल्पती प्रोफेसर अनील कुमार शुकला ने आज अपना कारिभार समाल लिया है लखनो के ख्वाजा मुईनोदीन चिष्टी भाषा विश्विध्याले के कुल्पती पत से रिलीव होकर वह ख्वाजा करीब नमाज की धरती पर पहुचे और राज्यपाल के आदेश नूसार कुल्पती का पदभार ग्रहन किया इस मौके पर अजमेर MDS विश्विध्याले के प्रफेसर शिक्षकों ने उनका अभिनंदन किया इस मौके पर उन्होंने विश्विध्याले के प्रबंधन को देखने के साथ ही विश्विध्याले को अजमेर ही नहीं अपितू इसका नाम देश दुनिया में हो यह है प्रात्मिक ताय बताई उन्होंने कहा कि COVID-19 महामारी के बाद हालातों में कई परिवर्तन है और आम लोगों के साथ ही शिक्षकों और स्टूडेंट के लिए भी कई अपर्चुनिटी और चुनौती सामने आई है आज डिजिटलाइजेशन का यूग है और इसके परिपेक्ष में बदलाव की आवशेक्ता है इस बदलाव से ही प्रगती मिल सकती है ऐसे में विश्विध्याले में कई कोर्स ऐसी शुरू किये जाएंगे जिससे की विध्यारतियों को लाब हो सके वहीं MDS विश्विध्याले में शिक्षकों की कमी के साथ ही विध्यारतियों की कमी भी एक बड़ी समस्या है इससे लेकर भी नए कोर्स शुरू कर बहतरीन प्रबंदन करने का प्रियास किया जाएगा निशितरूप से राजस्थान बहुत पवित्र भूमी है यह प्रथिराज चौहान का सहर है, खौजाजी का सहर है और यहां संभावनाएं बहुत है तो निशितरूप से थोड़ी बहुत जानकारी आप लोगों के माध्यम से ही मिली जो अख़बारों में निकलता रहा वो इस्थितियां दिमाग में हैं उनको ध्यान में रखते हुए किस तरीके से आगे बढ़ा जाए कि समय के साथ हम यहां के सिक्षकों कामचारियों के साथ बैठ करके, टाएं करके और प्लान टाएं करके निशितरूप से आगे बढ़ाएंगे हमें विस्वास है कि अगर समभावनाएं हैं उनको सही दिसा दी जाए तो निशितरूप से विस्विध्याले आगे बढ़ाएगा इस्वर ने हमको यह मौका दिया है कि मैं दो विस्विध्याले में वाईशन सर रहा हूँ पहले लखनोब इस विध्याले से जुड़ा रहा हूँ डिपार्टमेंट एजुकेशन रहा है तो इनोवेशन्स नई एजुकेशन पॉलिसी सरकार की अपेक्छाएं प्रदेश में संभावनाएं विध्यारतियों की अपेक्छाएं 21st century की जो century जो हमसे अपेक्छा कर रही है उनके बीच में तारेतम में बिठाना चाहिए हमें लगता है कि जो सामाजिक सरोकार है जो यूवर के सपने हैं जो कमचारियों के अपेक्छाएं हैं इन तीनों के बीच में तालमेल करके अगर हम इस विध्याले को आगे ले जा सक ओढ़ेतक है तो खोशी हो किदो में फोर्टो में बावर है को यह सामय बताये बताएगा क्यों नहीं पॉपाई कसे नहीं हो 11.ugen मने पढ़ा कि यहाँ पर इंप महने पर सुना है कि यहाँ पर विद्यृत्रियों की संख्या बहुत कम है है który हम लगता है कि अगर आप वैसे ओर आप अगेर कोर्से देव खूय जिनको योआवर के सोच रहा है किन को समें खाली आप ट्रडिस्टनल कोर्सेस दे करके विद्धरतियों को बहुत अट्रैक्ट नहीं कर सकते हों. एक कोर्स में अगर चालिस सीज के वाज में देढ़ सो आगे दनाते हैं फिर भी कोर्स रन नहीं किया है. अगे देखे तक साब अब ये पहले क्या हुआ मैं उसके बारे में बात नहीं कर सकता है. आज की तारिख में किसी भी सब्सक्राइब को वो चीजें देखने को नहीं मिली इस दो साल में तो आने वाले जो साल हैं उसके कोविद नाइंटीन ने अगर आप से बहुत कुछ चीना है तो आपको बहुत कुछ दिया भी है. जो चीज़ा है आप में हम लोग पिछड़े हुए थे. डिजिटलाइजेशन के बारे में हम लोग सोच भी नहीं पा रहे थे कि कब डिजिटलाइज़ होंगे. दो साल ने आपको एक ऐसा मौका दिया कि अब हर कोई डिजिटलाइजेशन की दिशा में आगे बढ़ा है. एको तीन वास्तिविक्ताएं हैं दुनिया की जो हमको स्विकार करनी पड़ेंगे. एक प्रविटाइजेशन, एक डिजिटलाइजेशन और एक तीसरा चीज जो ह हमको की प्रविटाइजेशन, डिजिटलाइजेशन के साथ में जो कोई वाद है. इसके साथ जो तीसरा टर्म यूज होता है कि हम एक हुमनेटीरियन जो आस्पेक्ट है. आपको इस मानविय पक्ष जो है ना, मानविय पक्ष जो है ना, इन तीनों के बीच में आपको में बिठा करके बच्चे को पढ़ाओगे तो आप न्याय नहीं करोगे. जो दुनिया की संकल्पना है विद्यारथी की वो आटोमेटेड लर्नर की संकल्पना है. जो आटोमेटेड लर्नर होता है, वो सेल्फ डिरेक्टेड होता है, सेल्फ कंट्रोल होता है, सेल्फ और इवन हमें तो कहूंगा कि सामान समय में भी अगर हम 20% online transaction curriculum का कर सक है तो एक बेहतर सामजस से हो सकता है online और offline दोनों का का अभुष यह अटा आप इंवस्टीत इंवस्टी के तीन काम होते हैं मूल्टा एक पेसर्वेशन अफ नालेज अप्रासronics है एक तो जो आप इनवस्टी उससर्च कि लिए इनिवस्टी की बात करहें हैं वह क्रियेशन अफ नालेज रिसर्च का मतलब खाली PhD डिगरी देना नहीं है अगर आप National Education Policy देखो तो वो कहता है कि पहली क्लास से रिसर्च होनी जाए रिसर्च को दो तरफ से देखना होगा एक तो आपको PhD स्टुडेंट आपके अन्रोल हो सके जिससे कि नए नालिज की सलचना हो सके और दूसरा चीज यह है कि आपकी पढ़ाने की अप्रोच यह हो कि जिसमें रिसर्च रिफलेक्ट हो क्लास दो के बच्चे को भी क्लास तीन के बच्चे को भी रिसर्च ओरियन्टेट